एक छोटा एंटर्प्रेनर या छोटा किसान इस तरह से कैसे ग्रियूद्योग लगा करके या इस तरह से टेक्नलोजी करके कैसे अपने इंकम जेनरेट कर सकता है उस पर हम लोग काम करें हमारे किसान भाई खेती करने में एक दम माहिर होते हैं लेकिन जब फसल बेचने की बात आती है तो वो इसमें ठीक से मुनाफ़ा नहीं ले पाते ऐसे में सारे किये धरे पर पानी फिर जाता है लेकिन अगर हमारे किसान भाईयों के पास अपने उत्पाद को प्रोसेस करने का होनर हो यानि उत्पाद को बाजार में कच्चा न बेच कर उससे कोई अन्य काम की वस्तु बना कर बेची जाए तो इससे उनके किरशी उत्पाद की कीमत बहुत बहुत बढ़ जाती है और आज हम आपको बताने जा रहे हैं एलो विरा जूस कैसे बनाए इसके बारे में एलो विरा जूस बनाने के लिए जरूरी है कि इसके जो पौधे हैं वो कम से कम एक से डेड़ साल के होने चाहिए अब जो इसकी पत्तियां हैं इन्हें पहले अच्छे से धोलें क्योंकि आप इससे जूस बनाने जा रहे हैं तो ये जरूरी है कि एकदम साफ सुत्री हो अब आए जानते हैं पूरी विधी कि कैसे इनसे जूस बनाया जाता है और कैसे इस मशीन को खरीद कर आप इसकी शुरूआत कर सकते हैं और ये तमाम बातें आपको बता रहे हैं राजस्थान, कृषी अनुसंधान संस्थान, दुर्गापूर कृषी प्रसंसकरण मौडल केंद्र के विशेशक्य हम लोग यहां एलोवीरा की प्रोसिंग कर रहे हैं, एलोवीरा की लीव से जूस बनाने की, आप सभी जानते हैं एलोवीरा एक औसधी पौधा है, इसमें बहुत सारे औसधी गुन होते हैं, जैसे की पेट की जितनी बिमारियां हैं, गैसियस प्राबलम हैं, किसी की अलसर हो जाए या घाओ हो जाए या और भी जितनी इस तरह से प्राबलम है, डाइजेशन की प्राबलम, इसमें इस सब के लिए काफी उपयोगी है, तो एलोवीरा की पत्तियों से जूस कैसे बनाया जाता है, उस पर हम लोग यहां काम कर रहे हैं, पहले क्या करते हैं, एलोवीरा क पॉधा होता है, उसमें से काट लेते हैं, काटने के बाद फिर इन पत्तियों को ऊपर से यहां से देख रहे हैं, यहां से, यहां से निकाल देते हैं उसके बाद इन पत्तियों को पानी में, साप पानी में, टैप वाटर में ये घंटे के लिए रख देते हैं रखने से क्या होता है जो एलो सेफ है ये पीला पदार्त है ये हर्मफुल है और इसके द्वाराज इससे जूस नहीं बना जाता है स्वादर लमपी इसको रखने से एक घंटे तक रिखने के बाद शता ही जो एये लो इन केंटेंट है थे पॉरा इस तरह से इसमें से निकल ग ही जाता है प्रखने के पस्चाथ जो एर इंडेक्स बाला पोर्शन है उपर बाला छिलका हम इसको इससे छील लेते हैं इसको अलग कर लेते हैं इस तरह से अब इसके बाद फिर इन एलो भीरा की पत्तियों को जो गुदा है इसको हम एक मसीन डिवलप किये हैं ग्रैंडिंग मसीन उसमें हम इसको ग्रैंड कर लेते हैं झाल प्रैंड कर लेते हैं उसके बाद फिर हम इसको जूस को फिल्टर करते हैं फिल्टर करने के बाद चाहत फिर हम इसको पास्टराइज कर देते हैं वहाँ एक केटल है, स्टीम केटल उसमें फिर पास्टराइज मीन्स सेवेंटी डिगरी सेल्सियस तक उसको गरम करते हैं फिर अप्टू फोर डिग्री से ठंडा करते हैं, जैसे कि मिल्क में देखा होगा आपने जो बैक्तिरिया होते हैं, वो सब खतम हो जाते हैं. फिर उसके बार जब गरम हो जाता है, उसके बार हम इसे या देखे इस तरसे. करके फिर बोटलिंग कर लेती हैं, तो इस तरह से लोगों ने देखा है, इसके बनाने में खर्चा मात्र 20-25 रुपए का आता है, और मार्केट में अभी हमारे यहां एक सेल पॉइंट है, सेल काउंटर है, उस पर हम लोग इसको सव रुपए पर लेटर मेरता है, कोई भी भी किसान इस तरह से सेंटर लगा करके अच्छा उत्पा कर सकता है, यही पास में गाउं है बसी, वहाँ पर हम लोगों ने आज डेवलप किया है, उसको दे रखा है, और वो सिंपल छोटा साय करीब सतर असी हजार रुपए खर्च करके और 35-40 जार रुपए हर मैने वो कमा रहा है, जूस तो बहुत सारे लोग बड़ी-बड़ी कंपनियां अल्रेडी इसके मनिफेक्चर करती हैं, लेकिन एक छोटा इंटर्प्रेनर या छोटा किसान इस तरह से कैसे ग्रियूद्योग सकते हैं, उस पर हम लोग काम करते हैं, क्योंकि बड़ी-बड़ी इंडर्प्रेनर रुपए खर्च करके आप एक छोटी यूनिट लगा सकते हैं, और इससे अपने उतपाद के मूल्य में बहुत ज्यादा इजाफा करके अच्छा पैसा भी कमा सकते हैं, तो देर किस बात क आप चाहें, जो भी फसल लगाएं, उसे प्रोसेस करें, वैलू एडिशन करें, खुद भी अच्छा कमाएं और दूसरों को भी रोजगार दें और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप जाहते हैं कि ग्रीन टीवी इसी तरह से किसानों को सशक्त करने के लिए कारे करता रहें, तो आप भी इसमें अपना सहयोग दे सकत डिस्क्रिप्शन पर जाकर दिये गर लिंक पर क्लिक करें, पेटियम करें, एने एफटी और ग्रेडिट कार्ड के जरीए भी आप हमें सहयोग दे सकते हैं